नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU पाठशाला, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आप लोग के कमेंट के बाद इस वीडियो को बनाया जा रहा है। बहुत ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो है, मुझे लग रहा है इस वीडियो के लिए बहुत बेसब्री से लोग इंतजार कर रहे थे। फाइनली देखो, किसी भी एग्जाम की काउंसलिंग डॉक्यूमेंट्स को इतना पहले बताना मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा रिलेवेंट है, लेकिन बताना भी रिलेवेंट तब हो जाता है जब आप ये चीज़ बता देते हो कि हाँ ये डॉक्यूमेंट आपको बनवाने में टाइम लगेगा, तो फाइनली इस डॉक्यूमेंट को आप अभी से जाके दे दो बनने के लिए। तो मैं आपको इस वीडियो में उन डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट देने वाला हूं जो आप अभी से जाके, चाहे तहसील में बनता हो तो तहसील में, आपके स्कूल बनता हो तो स्कूल पे, या जहां भी वो सरकारी दफ्तर में बनता हो वहां पे आप जाके इस डॉक्यूमेंट को बनने के लिए जो भी उसकी प्राथमिकता है वो पूरा कर लीजिए। ठीक है, इस वीडियो पे जो लोग भी हैं, इस वीडियो को जो पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल को जो पहली बार विजिट कर रहे हैं, सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी अपडेट आपका मिस ना होने पाए। यहाँ पे हम लोग एक विजन लेके चल रहे हैं, वो है 100 वीडियोज फॉर 100K। Counselling से रिलेटेड लगभग आपको 100 वीडियोज दिए जाएंगे, ठीक है, जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोज होंगे और वो पूरे लगभग एंड ऑफ सितंबर तक आपको मिल जाएंगे। और इसके लिए चैनल को 100K पहुंचाना है, सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मैं आपको ग्राउंड लेवल पे हेल्प करूंगा और आपके काउंसलिंग में पूरी आपकी मदद करूंगा। यहां पे देखो, जो सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है CUET UG के लिए वो है कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट में जो लोग रिजर्वेशन कोटा का यूज करना चाहते हैं उनको अपने काउंसलिंग में इस सर्टिफिकेट का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। दिमाग में बैठा लो, ये सर्टिफिकेट की बेसिस पे अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो, या सपोज आपने उस कैटेगरी को डाल रखा है और काउंसलिंग में उस कैटेगरी को आप नहीं लगाते हो, तो आपको फिर जनरल से एडमिशन लेना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे डरे रहते हैं कि सर हमने वहां पे तो डाल दिया OBC, अब हमारे पास OBC certificate नहीं बन पा रहा है, तो ऐसे में क्या होगा, क्या मुझे एडमिशन नहीं मिलेगा? एडमिशन मिलेगा, लेकिन आपको वहां पर जनरल कोटा में डाल दिया जाएगा। ठीक है, सो प्लीज आप लोग से विनम्र निवेदन है कि आप लोग कास्ट सर्टिफिकेट को बनने के लिए दे दीजिए। ठीक है, उसके बाद यहां पे है EWS। EWS category में जो लोग भी आते हैं, ध्यान देना, जब EWS वहां पे डाले होगे फॉर्म भरते हुए तभी आप EWS का यूज कर पाओगे। ऐसा नहीं है कि अब EWS बनवा के आप उसमें यूज कर पाओगे। तो EWS वहां डाल दिए हो, नहीं बन पाया है तो उसको भी बनने के लिए आप दे दो। तो फाइनली EWS हो गया। एक PH, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे, यानी लगभग 3% रिजर्वेशन होता है, 100 में 3 सीटें जो होती है वो PH यानी दिव्यांग बच्चों के लिए होता है। तो ये दिव्यांग बच्चे अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप भी रिकमेंडेड जो भी इसके ऑफिशियल्स लोग हैं उनके पास जाओ और अपना PS certificate बनवा लो। ध्यान देना, आप पीएच के किस कैटेगरी में आते हो, जो चीज़ वहां भरा है वही सर्टिफिकेट होना चाहिए, उसमें गड़बड़ी नहीं होना चाहिए, नहीं आपको भी जनरल से काउंसलिंग करानी पड़ेगी। स्पोर्ट्स कोटा, बहुत सारे बच्चे जो है वो नेशनल या SGFI का सर्टिफिकेट यूज करते हैं या स्टेट किसी खेल का यूज करते हैं, तो उनके पास भी उस सर्टिफिकेट का होना जरूरी है। तो इस सर्टिफिकेट, क्योंकि ये सर्टिफिकेट तो ऐसा नहीं बनवाया जा सकता है, लेकिन ये सर्टिफिकेट सपोज नहीं लिए हुआ ऑफिस से, क्योंकि जनरली क्या होता है कई बार सर्टिफिकेट आपके गेम्स टीचर के पास रह जाता है या स्कूल में रह जाता है या उस पार्टिकुलर स्टेडियम जहां से आपने खेला है वहां पर रह जाता है, तो आप लेटर लिख के या जाके अपनी सर्टिफिकेट को वहां से निकलवा लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आता है दोस्तों, वो है इनकम सर्टिफिकेट। ठीक है, देखो वो बहुत मैंडेटरी था, ये भी मैंडेटरी है, जिसमें देखो इनकम सर्टिफिकेट है। इनकम सर्टिफिकेट एक साल के अंदर का रहना चाहिए, ध्यान देना। और अभी इसका एक पार्टिकुलर डेट भी आएगा, वो जब डेट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन एक साल के अंदर का रहेगा तो मुझे नहीं लग रहा है किसी प्रकार की प्रॉब्लम आएगी। तो इनकम सर्टिफिकेट एक साल का अंदर का रहना चाहिए। यहाँ पे एक प्रॉब्लम बार बार बच्चे यहाँ कॉमेंट करते हैं कि इनकम सर्टिफिकेट किसका लगेगा, मीन्स गार्जियन का लगेगा कि मेरा लगेगा। तो भाई देखो यहाँ पे आपका जो इनकम सर्टिफिकेट है वो आपके गार्जियन का भी लग सकता है और आपका भी लग सकता है, लेकिन आपके नाम का बनता है वो। आप जब तहसील में जाओगे, जब इसको बनने के लिए दोगे तो इनकम सर्टिफिकेट वो आपके ही नाम का बनेगा। By the way income certificate के लिए मैं फिर से एक बार पता करके इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, तो आप लोग को अगर इनकम सर्टिफिकेट को लेकर अगर डाउट्स रहता है तो पिन करने में मैंने क्या चीज पिन किया है देखना, वहां पे गार्जियन लिखा है कि मैंने स्टूडेंट लिखा है, तो आप लोग उसी के बेसिस बनवाना। वैसे आप लोग अगर बात करोगे ना लेखपाल वगैरह से तो बता देंगे खुद ही, ठीक है। उसके बाद है डोमेसाइल। देखो निवास प्रमाण पत्र जो होता है, जिसको रेजिडेंस सर्टिफिकेट भी बोलते हैं, ये क्यों मांगा जाता है? ये जनरली हॉस्टल्स अलॉटमेंट के लिए रहता है, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसे हैं जो बस दूर के बच्चों को हॉस्टल देते हैं, हर जगह फुल एकोमोडेशन नहीं होता है, ठीक है, यानी उनके पास 30% 20% सीट ही जो होती है वो हॉस्टल में दी जाती है। तो ऐसे में ध्यान देना कि डोमेसाइल वो आपके हॉस्टल अलॉटमेंट में यूज होता है, नहीं डालोगे तो आपको हॉस्टल नहीं मिलेगा। मान लो बहुत दूर से आते हो, झारखंड से आ रहे हो, केरला से आ रहे हो, राजस्थान से आ रहे हो और आपको BHU में एडमिशन लेना है, तो ऐसे में आपके पास क्या होना चाहिए, डोमिसाइल होना चाहिए। तो आपको क्या पहले एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलेगा, 20% रिजर्वेशन मिलता है, यानी उसका एक अलग होता है, वो मैं कभी समझाऊंगा पेड सीट क्या होता है, हॉस्टल अलॉटमेंट कैसे होता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ना वीडियोज पे बने रहना, वो सब तमाम बातें मैं आपको समझा दूंगा। फिर 10+2 यानी 12वीं भी और 10वीं भी। 10वीं जो होता है ना वो आपके डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे वेरीफाई करता है, और 12वीं जो है वो आपके एलिजिबिलिटी को, यानी 12वीं पास हो उसको वेरीफाई करता है। दोनों के सर्टिफिकेट और मार्कशीट ओरिजिनल आपके पास होने चाहिए। खैर काउंसलिंग अभी हो सकता है बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऑनलाइन कराएं तब तो वहाँ पे काम चल जाएगा, लेकिन फिर फाइनल वेरिफिकेशन भी होता है। तो ऐसे में आप लोग अपने स्कूल जाके अपने सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट निकलवा लेना। यहाँ पे भी एक कंफ्यूजन रहता है, बच्चे बहुत बहुत बार सोचते हैं कि सर ये मार्कशीट और सर्टिफिकेट अलग होता है, एक ही होता है। बहुत सारे जो बोर्ड हैं, स्टेट बोर्ड हैं, उनका सर्टिफिकेट और मार्कशीट एक ही में होता है, लेकिन कुछ ऐसे जैसे CBSE है इनका अलग होता है। आप जो CBSE बच्चे होंगे देख रहे होंगे वीडियो, उनको पता होगा कि उनका 12वीं का मार्कशीट अलग आएगा, प्रमाण पत्र एक अलग आता है, ठीक है। तो ध्यान देना कि मार्कशीट ये आपके स्टेट पर डिपेंड करता है, ठीक है, तो ये ध्यान देना। उसके बाद माइग्रेशन, अब बहुत बहुत जगहों पे माइग्रेशन भी मुझे लगता है कैरेक्टर के साथ मर्ज करके दे देते हैं। कई बार क्या होता है कैरेक्टर सर्टिफिकेट अलग दिया जाता है और माइग्रेशन अलग दिया जाता है। अब कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे 1-2% जो कहीं ऑलरेडी पढ़ रहे होंगे। अब ये मुझसे पूछेंगे कि सर हम कहाँ का माइग्रेशन सर्टिफिकेट दें, यानी जिस स्कूल में पढ़ते थे 12वीं में वहाँ का निकाल के दें या फिर जिस जगह हम एक साल पढ़ चुके हैं वहाँ का निकाल के दें। बड़ा कंफ्यूजन रहता है इन तमाम चीज़ों के लिए। देखो मैं इसीलिए बोल रहा हूँ ना, चैनल पर बने रहना, क्योंकि वो चीज़ें मैं आपको यहाँ से ऑफिस से बताता रहूँगा पता करके, हाँ ये ऐसे कर लो ऐसे कर लो। तो ऐसे में प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, क्योंकि ये चीज़ें आने वाले समय आपको बताई जाएंगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है आपको 15 फोटो। ये फोटो कैसे होने चाहिए, कलरफुल होने चाहिए, प्लेन बैकग्राउंड में होने चाहिए। कोशिश करना कि जो एडमिट कार्ड पे फोटो आपने लगाया है वही फोटो होना चाहिए। अगर आप वो फोटो नहीं भी होगा तो भी काम चल जाएगा, लेकिन दोस्तों ट्राई करना कि वो फोटो अगर आपके पास एक भी बचा हुआ है तो उसी को स्कैन करा के उसी के 15-20 फोटो आप लोग बनवा लेना, ठीक है। और अदरवाइज आप लोग कोशिश करो कि अगर उसमें चश्मा पहना हुआ है, क्लीन शेव में हो लड़का है तो क्लीन शेव हो के फिर से और वही वाला शर्ट पहन के और उसी बैकग्राउंड में जाके फिर से खिंचवा लो, हो जाएगा। अदरवाइज लड़कियां जो हैं कोशिश करो अगर वही कपड़ा आपके पास है वही बैकग्राउंड में जाके फोटो खिंचवा लो। और ध्यान देना अगर वो फोटो है तो उसी के कॉपीज करवा लो, 15 या 20 करवा लो मैक्सिमम करवा लेना, क्योंकि अगर आपने 5-6 यूनिवर्सिटी डाली है तो हर जैसे BHU में अकेले कम से कम आपको ऑफलाइन में बस वहाँ पे आओगे तो लगभग 15-20 फोटो लग जाएगा। तो ऐसे अलग अलग यूनिवर्सिटी में बहुत फोटो लगेगा। जब ऑनलाइन काउंसलिंग होगा तो वहाँ पर तो एक फोटो स्कैन करके आपको चाहिए। और हाँ, ये पूरे डॉक्यूमेंट्स आपके पास स्कैंड भी होना चाहिए, ध्यान देना, सभी के स्कैंड कॉपी JPG में होना चाहिए। ये बात अच्छे से दिमाग में बैठा लो, अभी से सेव करके अपने मोबाइल में रख लो। जब काउंसलिंग का टाइम आएगा तो मैं आपको साइज बता दूंगा कि हाँ इतने केबी में इतने एमबी में इस फोटो को रखो और फाइनली इसको आप यहाँ पे अपलोड कर दो। इसीलिए प्री प्लान्ड है यार, ये पूरी प्लानिंग में रहो। और ध्यान देना एक बात जो मैं लास्ट में बोल रहा हूँ, कभी भी काउंसलिंग की वजह से किसी का एडमिशन नहीं रुकेगा यदि आपका मार्क्स सही है और डॉक्यूमेंट सही है तब, ठीक है। उसके लिए अपडेटेड रहना, BHU पाठशाला के हर एक वीडियोस देखते रहना और तब मैं आपकी मदद कर पाऊंगा, अदरवाइज मैं आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। बहुत बहुत जल्द ही मैं आपको एक अलग काउंसलिंग का खुद एक हेल्पलाइन नंबर देने वाला हूं जिसपे आप डायरेक्टली हमारी जो काउंसलिंग की टीम है उससे मदद ले सकते हो। लास्ट टाइम हम लोगों ने काउंसलिंग कराई थी लगभग 400 लोगों का। कई बार लोग मुझे मिल भी जाते हैं, कई बार तो बोलते हैं सर आपने जो बोला वही सत्य था, आपकी वजह से मेरा एडमिशन हो गया। तो ऐसा इस बार भी हम लोग प्लान कर रहे हैं। सो प्लीज आप लोग उस काउंसलिंग के जो लिंक है उसका मैं लिंक इसी टेलीग्राम इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको अभी से ज्वाइन कर लेना आप लोग, और बाकी आगे का अपडेट जो है उस ग्रुप में भी दे दिया जाएगा। So please everyone do like and do subscribe this channel, like this video. ध्यान देना है जितने डॉक्यूमेंट्स बताएं इसके बाद भी डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, जैसे आधार कार्ड मैंडेटरी नहीं है बट वो भी लगेगा, और बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है, जैसे कॉल लेटर है, रैंक कार्ड है, लेकिन वो सब चीजें मैंने नहीं बताई है क्योंकि वो अभी जब आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी तब बताऊंगा। ये डॉक्यूमेंट्स वो डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके पास अभी हाथ में होने चाहिए, ठीक है। तो ये सब निकलवा लेना। कुछ लोग के नाम करेक्शन वाली मामला होगा, जैसे कि मेरा ये नाम गलत है सर, ये नाम मेरा सही है, ये मात्रा गलत है, मम्मी का नाम कुछ और हो गया है, तो ये सब भी आप लोग ऑफिशियली एप्लीकेशन दे के अभी से स्कूल में करा लो। अभी आपके पास 15-20 दिन है, आराम से हो जाएगा। और ध्यान देना उसकी वजह से आपका एडमिशन नहीं रुकेगा नाम गलत की होने की वजह से, ठीक है, क्योंकि यूनिवर्सिटी बाद में एक प्रोफार्मा देती है, उसमें अपना नाम भी करेक्ट कर सकते हो, लेकिन फिर भी आप करा लेना, ठीक है। तो ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please everyone do like and do subscribe this and like this video. और ये तो वीडियो आपने देख ही लिया होगा, स्टेप्स ऑफ काउंसलिंग, ठीक है, एक बार फिर से देख लो जो नए बच्चे हैं, इसका वीडियो का लिंक भी मैं डाल दूंगा, ठीक है। तो BHU पाठशाला को प्लीज सब्सक्राइब करें और ध्यान देना 100K हम लोग का होना चाहिए। ओके, हर हर महादेव, मुस्कुराते रहिए।